ओम श्यंति, अब समय आ गया है अपने सत्य स्वरूप को पैचान कर, अपने अंतर मन में उठी हुई सभी दूसित वर्तियों को समात करने का, यदि समय भी कोई मनुस्चूक गया, तो वो कभी ये काम नहीं कर पाएगा, क्योंकि समय तो स्वयम भगवान हमारे गाइड बनकर आए हैं, वो हमें कदम कदम पर मार्ग दिखा रहे हैं, हमें शक्तियां भी दे रहे हैं, एक विशेश चीज जो संसार में सभी के अनुभों में बढ़ती जा रही है और बढ़ती जाएगी, कि सभी के अंदर बहुत दूसित वर्टियां, कामुक वर्टियां, निगेटिव फिलिंग्स और जनम जनम के विकर्मों का इफेक्ट इमर्ज होने लगा है, न चाहते भी अनेक विर्ट संकल्प मनुस को अपनी चपेट में लेते जा रहे हैं, बहुत सारी बढ़ती हुई बिमारियां और संबंदों में बढ़ते हुए अन्नेसेशरी टकराव, इस वात के दियो तक हैं, कि अब सभी के हिसाब किताब चुक्तू करने का समय समीबा पहुचा है, बाबा ने कभी कहा भी था, एक दिन आएगा, तुम से वनुभव करोगे, सब के हिसाब किताब चुक्तू करने की गोडली मिशनरी बहुत तेजी से और सुक्समता से काम करेगी, उस समय पर हम पहुच गए हैं, इसलिए हमें बहुत अच्छा ब्यास करना है, एक ही सब्ध हम आपको दे रहे हैं, नो इफेक्ट, कोई बुरा बोलता है, कोई इंसल्ट करता है, कोई आपकी भावनाओं को हर्ट करता है, उसे बहुत लाइटली लेना है, चोकि अगर आपने अपने अंदर में उसको रख लिया, तो आपकी ब्रेन की अनेक शक्तियां डेमेज हो सकती हैं, नस्थ हो सकती हैं, इसका कारण यही है, क्योंकि ब्रेन पहले ही सभी का बहुत वीक हो चुका है, जो आत्माएं बहुत पुरानी हैं, जिनोंने अनेक जनम लिये हैं, उनके मस्तिस काफी कमजोर स्थिती में हैं, इसलिए बहुत हलका रहेंगे, तो बाते भी हलकी होकर समात हो जाएंगी, दूसरा स्वयम को इस्वरिये खुशी से भरपूर रख कर चलना है, अगर हम स्वयम को रोज सवेरे चार जी नहीं करेंगे, योग से, स्रेष्ट ग्यान से, सुन्दर संकल्पों से, या स्वमान से, तो हम इस कलियोगी वातावर्ण में खुश नहीं रह पाएंगे, और यदि हम खुश नहीं रहेंगे, तो अनेक निगेटिव बातों का इफेक्ट हमारे उपर आता रहेगा, तो हम समय की नाजुकता को पहचान कर स्वयम को खुशी से भरपूर करें, खुशी के कुछ बहुत सारे संकल्प अपने पास नौठ रखा करें, और वीच वीच में उनकी स्टोडी करते रहें, साथ में बहुत हलका रहना है, हम जानते हैं हलका रहना, संवट नो में आठकल सरल काम नहीं है, लेकिन जो आत्मे स्वमान में बहुत रहती हैं, जो बाबा को अपना जिम्मेदार समझ कर चलती हैं, और जो अपने सत्य स्वरूप में इस्थित रहती हैं, वो दूसरों से मा सम्मान की कामना नहीं करती, दूसरे अप्रिशियेट करें इसकी कामना भी नहीं करती, इसलिए वो बहुत अच्छी स्थिती में रहती हैं, तो हमें फरिष्टा बनना है, ऐसे अभ्यास में हम रहेंगे, मैं चमकती हुई तेजस्री आत्मा हूँ, और मेरा ये देह भी प्रकाश की देह में बदल गया है, और मेरे अंगंग से रंग बिरंगी केड़ने फैल रही हैं, मैं फरिष्टा पूर्ण स्वतंत्र हूँ, बन्धन मोक्त हूँ, उड़कर कहीं भी जा सकता हूँ, और बार बार उड़कर कहीं जाकर सकास देकर आएंगे, आज सारा दिन ये अभ्यास चलेगा, ओम संथी.